नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शगुन। study iq के आकाशवाणी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं दिन भर की वे जरूरी खबरें जिनसे परीक्षा में सवाल पूछे जा सकते हैं। Lala Lajpat Rai. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता सेनानी Lala Lajpat Rai को उनकी जयंती के मौके पर श्रद्धांजलि अर्पित की। Lala Lajpat Rai का जन्म 28 जनवरी 1865 को हुआ था। punjab kesari के नाम से मशहूर Lala Lajpat Rai का जन्म अविभाजित भारत के फिरोजपुर के जिले में हुआ था। उन्होंने लाहौर कॉलेज से अपनी लॉ की डिग्री हासिल की। 1886 में उन्होंने महात्मा हंसराज की दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना में मदद की। वे दयानंद सरस्वती के अनुयायी यानी फॉलोअर बने। साल अठारह सौ पंचानवे में उन्होंने पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना में सहायता की। इसके अलावा अठारह सौ सत्तानवे में हिंदू रिलीफ मूवमेंट का गठन किया। साल 1917 में उन्होंने न्यूयॉर्क में Indian Home Rule League of America की स्थापना की। साल 1920 में वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता में आयोजित हुए विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए। साल 1921 में उन्होंने Servants of the People Society नाम से एक गैर सरकारी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की। उन्होंने the United States of America, a Hindu's Impression and a Study, History of the Arya Samaj, Swaraj and Social Change, England's Debt to India और the Problems of National Education in India जैसी किताबों की रचना की। साइमन कमीशन के विरोध प्रदर्शन के दौरान लगी लाठी की चोट के चलते 17 नवंबर 1928 के दिन महान स्वतंत्रता सेनानी Lala Lajpat Rai की मृत्यु हो गई। आइए बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की ओर। डिजिटल राइट्स। दुनिया भर में पहली बार यूरोपियन कमीशन ने डिजिटल राइट्स और प्रिंसिपल्स को प्रस्तावित किया है। उनके मुताबिक लोगों के अधिकार और लोकतंत्र की सुरक्षा करते हुए एक फेयर और सेफ ऑनलाइन एनवायरनमेंट सुनिश्चित किया जाएगा। इन राइट्स में डिजिटल डिवाइसेस को भी शामिल किया जाएगा। डिजिटल डिवाइसेस के पर्यावरणीय प्रभाव की जानकारी देना इसमें शामिल होगा। Declaration of Digital Rights and Principles के मुताबिक जो भी कुछ ऑनलाइन अवैधानिक या इलीगल है उसे ऑनलाइन भी इलीगल करार दिया जाएगा। कमीशन के मुताबिक बहुत जल्द ईयू यानी यूरोपियन यूनियन के सभी देशों द्वारा इस डिक्लेरेशन पर हस्ताक्षर करने की उम्मीद है। आपको बता दें कि ईयू कई देशों का एक समूह है जो कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में एक इकोनॉमिक यूनिट की तरह काम करता है। वर्तमान में ईयू में कुल 27 देश सदस्य के तौर पर शामिल हैं। साल 2016 में यूके ने रेफरेंडम के जरिए खुद को ईयू से बाहर करने के लिए वोट किया था। 31 जनवरी 2020 को आधिकारिक तौर पर यूके ईयू से बाहर हो गया। बढ़ते हैं संस्कृति से जुड़ी अगली खबर पर। Milena Salvini, ambassador of Kathakali in France. Kathakali की प्रसिद्ध नृत्यांगना मिलेना साल्विनी का फ्रांस में निधन हो गया है। इटली में पैदा हुई मिलेना साल्विनी साल 1965 में कथकली सीखने केरल आई थीं। भारत सरकार ने 2019 में उन्हें पद्मश्री से नवाजा था।
कथकली को विदेश में मान्यता दिलवाने में उनकी अहम भूमिका रही। आपको बता दें कि कथकली भारत के क्लासिकल डांस में से एक है। यह नृत्य केरल से संबंधित है। कथकली, कथा यानी कहानी और कली यानी नाटक, इन दो शब्दों से मिलकर बना है। कथकली की प्रस्तुतियां अच्छाई और बुराई के बीच संघर्ष को दिखाती हैं। इनके सब्जेक्ट्स महाकाव्यों और पुराणों में से ली गई कहानियों पर आधारित हैं। इनके प्रमुख पेट्रोन्स या समर्थक गुरु कुंचू कुरुप, गोपीनाथ और रीता गांगुली आदि रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं भूगोल की खबर की ओर। मेडागास्कर। अफ्रीकी देश मेडागास्कर ट्रॉपिकल स्टॉर्म एना से जूझ रहा है। इससे बाढ़ और लैंडस्लाइडिंग की स्थिति बनी हुई है। इसका प्रभाव मलावी और मोजाम्बिक में भी देखने को मिला है। हिंद महासागर में अफ्रीका के पूर्वी तट पर स्थित मेडागास्कर एक द्वीपीय देश है। मोजाम्बिक चैनल मेडागास्कर को अफ्रीका के तट से अलग करता है। मेडागास्कर में लेमूर की एक प्रजाति सिल्की सिफाका पाई जाती है। ये पृथ्वी पर मौजूद रेयरेस्ट मैमल में से एक है। अब रुख करते हैं अगली खबर की ओर। India Israel cooperation in agricultural sector. Bharat और इजराइल के बीच कृषि क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाने पर सहमति बन गई है। इस मसले पर केंद्रीय कृषि मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर के साथ इस मसले पर बातचीत हुई। सहयोग के तहत 75 गांवों को विलेज ऑफ एक्सीलेंस में तब्दील किया जाएगा। 75 गांवों को चुनने के पीछे मकसद भारत की आज़ादी के 75 सालों को मनाने से है। गौरतलब है कि भारत साल 2022 में अपनी आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ मना रहा है। इस मौके पर सरकार द्वारा किसानों के कल्याण के लिए चलाई जा रही योजनाएं मसलन PM Kisan, agri infrastructure fund, formation of 10,000 FPOs, soil health cards आदि का जिक्र होगा। आपको बता दें कि भारत में कृषि क्षेत्र लगभग अट्ठावन फीसदी जनसंख्या की आजीविका का प्राथमिक स्रोत है। गौर करने लायक बात है कि ऑर्गेनिक खेती करने वाले किसानों की संख्या के मामले में भारत पहले स्थान पर, जबकि ऑर्गेनिक खेती के तहत आने वाली जमीन के मामले में भारत दुनिया में नौवें स्थान पर है। आइए आगे बढ़ते हैं फार्मा से जुड़ी अगली खबर की ओर। Bharat Biotech gets DCGI's nod to conduct intranasal booster dose trials. Drug controller general of India ने भारत बायोटेक की इंट्रानेजल वैक्सीन BBV 154 के क्लिनिकल ट्रायल को मंजूरी दे दी है। ये ट्रायल देश के 9 विभिन्न स्थानों पर किए जाएंगे। भारत बायोटेक हैदराबाद स्थित एक इंडियन मल्टीनेशनल कंपनी है। इसकी स्थापना doctor Krishna M Ella and Mrs Suchitra Ella द्वारा की गई थी। इसका मकसद अफोर्डेबल, सेफ और हाई क्वालिटी वैक्सीन मुहैया कराना है। आपको बता दें कि central drug standard control organisation यानी CDSCO एक सेंट्रल ड्रग अथॉरिटी है जो कि ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के तहत काम करती है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। DCGI यानी drug controller general of India CDSCO के प्रमुख होते हैं। वर्तमान DCGI VG Somani है। तो ये थी हमारी आज की कुछ विशेष खबरें। मिलती हूँ कल आपसे इसी समय। नमस्कार।